लास्ट की वीडियो में हमने बात करी थी कि किस तरह से हम रिलेशनल डेटाबेस को क्रिएट कर सकते हैं, किस तरह से हम किसी दो टेबल्स के बीच के अंदर के रिलेशन को क्रिएट कर सकते हैं। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम उस रिलेशन को एक्सप्लोर कर सकते हैं, आगे joins का यूज़ कर सकते हैं। डेटाबेस के अंदर joins का काफ़ी ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है, जिससे आप किसी भी दो प्राइमरी की फॉरेन की हमने जो क्रिएट करी थी उन कीज़ का यूज़ करके दो टेबल्स को एक टेबल के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपके पास दो टेबल्स है, दोनों का स्पेसिफिक अलग टेबल है, यानी एक पेरेंट टेबल होगी और एक चाइल्ड टेबल होगी, तो उन दोनों चाइल्ड और पेरेंट का डेटा लेकर किस तरह से उस डेटा को मैनिपुलेट कर सकते हैं, किस तरह से उस डेटा को हैंडल कर सकते हैं। आज की वीडियो के अंदर हम joins के अंदर हमारा जो पहला जॉइन होता है, जो कि एक डिफ़ॉल्ट जॉइन है, अगर आप डायरेक्ट जॉइन लिखोगे तो वो एक inner join की तरह पार्स होगा डेटाबेस के अंदर। तो आज की वीडियो में हम बेसिकली inner join के बारे में देखेंगे, किस तरह से inner join काम करता है, क्या सिंटैक्स होता है, सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इसके लिए आपको एक वेन डायग्राम जैसी चीज़ होती है मैथमेटिक्स के अंदर, वो उसका पता होना ज़रूरी है। और मैं भी आपको थोड़ा ईजी बताऊंगा कि किस तरह से वो वेन डायग्राम होता है और किस तरह से वो चीज़ें वहाँ पर काम करती है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले हमारे पास ये MySQL inner join की डेफिनेशन है। The inner join keyword selects record that have matching values in both tables. Inner join क्या करता है? Inner join आपकी जो दो टेबल्स के बीच जो भी मैचिंग वैल्यू हो रही है, यानी दोनों टेबल के अंदर जो वैल्यूज मैच करी है उन्हीं वैल्यूज को ये रिटर्न करके देगा हमको। अगर कोई वैल्यूज मैच नहीं हो रही होगी तो वो सिंपल वो रिटर्न करके नहीं देगा। The join and inner join will return the same result. जैसा मैंने आपको बताया, inner join एक डिफॉल्ट जॉइन होता है डेटाबेस के अंदर। इसका मतलब जब भी आप जॉइन लिखोगे वहां पर, वो एज अ डेटाबेस के अंदर पास होगा inner inner join की तरह। तो inner join is default join type for join. So when you write join the parser actually write inner join. अब देखिए वेन डायग्राम यहाँ पर हमारे पास है। वेन डायग्राम में inner join लिखा हुआ है, एक लेफ्ट टेबल होगी जिसको आप एज अ चाइल्ड या पेरेंट टेबल कुछ भी कंसिडर कर सकते हो। अगर हमने ये लेफ्ट टेबल को पेरेंट टेबल कंसिडर किया है, राइट टेबल को चाइल्ड टेबल कंसिडर किया है, तो लेफ्ट टेबल और राइट टेबल के अंदर इस वाले सेक्शन में जो भी आपका इंटरसेक्शन डेटा होगा, यानी इस वाले टेबल में भी ये डेटा आ रहा है, यानी ये वाला जो एरिया है वो लेफ्ट टेबल में भी आ रहा है और ये वाला एरिया राइट टेबल में भी आ रहा है, यानी इधर जो भी डेटा होगा वो लेफ्ट टेबल से भी बिलोंग करेगा और राइट टेबल से भी बिलोंग करेगा। तो ये वाला एरिया को फाइंड आउट करने के लिए हम यहाँ पर यूज करते हैं inner join का। तो आप समझ गए होंगे inner join क्या होता है, यानी दो टेबल के बीच जो इंटरसेक्शन एरिया होता है उस इंटरसेक्शन एरिया के अंदर जो भी डेटा प्रेजेंट है उस डेटा को हम inner join के थ्रू फाइंड आउट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर सिलेक्ट कॉलम नेम फ्रॉम, इसका जो सिंटेक्स होता है वो क्या होता है, सबसे पहले सिलेक्ट कॉलम नेम, आप जो भी कॉलम्स को फाइंड आउट करना चाहते हो वो फाइंड आउट कर सकते हो। यहाँ पर आप स्टार लिख सकते हो, टेबल वन, टेबल टू के अंदर जो भी कॉलम चाहिए वो कॉलम लिखना है। और सबसे पहले आपको पेरेंट टेबल या चाइल्ड टेबल, पेरेंट टेबल का यहाँ पे नाम लिखना है। सिलेक्ट जो भी पेरेंट टेबल यानी जो भी टारगेट टेबल करना चाहते हैं वो टेबल का यहाँ पर आपको नाम लिखना है सिंपल। जैसा मैंने लिखा select column name from table one, सबसे पहले टेबल वन, inner join लिख सकते हो या फिर यहाँ पर आप सिंपल ज्वाइन लिख सकते हो। टेबल टू लिखना है और यहाँ पर आपको ऑन लिखकर एक कंडीशन लगानी है। यहाँ पर आपको प्राइमरी की और फॉरेन की जो भी है आपने यहाँ पर क्रिएट करी है, यानी एक टेबल की फॉरेन की होगी और दूसरी टेबल की वो प्राइमरी की होगी। जो दोनों जो टेबल के अंदर रिलेशनल जो हमने क्रिएट किया था, रिलेशन क्रिएट करा था, वो दोनों कॉलम का रिलेशन को यहाँ पर हमको लिखना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर आप देखिए एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिया है, पेमेंट्स और गुड्स रिपोर्ट का ये एग्जाम्पल है। सबसे पहले पेमेंट्स वाली टेबल के अंदर तीन कॉलम है, पेमेंट आईडी, गुड आईडी और अमाउंट। अब गुड्स वाली टेबल के अंदर गुड आईडी, जो भी गुड्स की आईडी है और गुड्स का नाम लिखा हुआ है। अब जो ये वाली टेबल है इसके अंदर ये वाली एक फॉरेन की है और ये वाली टेबल के अंदर गुड आईडी एक प्राइमरी की है। तो फॉरेन की और प्राइमरी का की का यूज करके हम यहाँ पर एक इंटरसेक्शन को परफॉर्म करेंगे और इंटरसेक्शन के अंदर जो भी हमारा जो मैचिंग डेटा होगा वो यहाँ पर हमको रिटर्न हो जाएगा। जैसे कि जो थर्ड वाला है, थर्ड वाला है तो थर्ड वाला ब्रेड यहाँ पर आ जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं थर्ड वाला ब्रेड यहाँ पर आ गया। इसके बाद में ये सेकंड वाली कॉलम फोर, अगर यहाँ पे फोर प्रेजेंट होगा तो यहाँ पर मिल्क आ जाएगा, यहाँ पर मिल्क आ गया। इसके बाद में थर्ड वाला क्या है, सेवन, सेवन यहाँ पे प्रेजेंट है, सेवन यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है तो ये स्किप हो जाएगा सेवन वाला। एट्थ वाला यहाँ पर चेक करेगा एट है क्या, कुछ एट यहाँ पर नहीं है तो ये भी स्किप हो जाएगा। फाइव है तो ये फाइव यहाँ पर प्रेजेंट है तो यहाँ पर रेड कैवियर आ चुका है। इसके बाद में एट है, एट यहाँ पर स्किप हो जाएगा। फाइव, फाइव के बाद में वन है, वन यहाँ पे पहले से है, यहाँ पर अपार्टमेंट फीस आ जाएगा। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें यहाँ पर काम करती है। इस तरह से आप मैचिंग डेटा को फाइंड आउट कर सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हैं payments inner join goods on payment dot good ID, यानी पेमेंट डॉट गुड आईडी वाली पेमेंट टेबल और इसकी गुड आईडी वाली कॉलम। उसके बाद में गुड्स लिख सकते हो और गुड्स डॉट गुड आईडी यहाँ पर आप लिख सकते हो। इसी के साथ में आप देखिए प्रोडक्ट नेम, प्रोडक्ट नेम वाली एक टेबल है, उसमें सप्लायर आईडी है और प्रोडक्ट वाली एक टेबल है और एक सप्लायर वाली टेबल है। प्रोडक्ट वाली टेबल के अंदर प्रोडक्ट नेम है और सप्लायर आईडी है। सप्लायर वाली टेबल के अंदर सप्लायर आईडी है और सप्लायर नेम है। इस वाले टेबल के अंदर जो सप्लायर आईडी है ये एक फॉरेन की है और इस वाली टेबल के अंदर सप्लायर आईडी है वो एक प्राइमरी की है। तो फॉरेन की और प्राइमरी की का यहाँ पर एक रिलेशन फाइंड आउट होगा। उसके बाद में यहाँ पर आप देखिए प्रोडक्ट नेम, प्रोडक्ट यहाँ पर सबसे पहले प्रोडक्ट नेम आया प्लांट ओट मिल्क और सप्लायर आईडी क्या है वन। तो वन और वन यहाँ पर मैच हो गया तो यहाँ पर सिंपल ज्वाइन यहाँ पर सप्लायर आईडी लिखा है। और इस वाली टेबल के अंदर सिलेक्ट, इसकी अगर मैं इक्विवेलेंट आपको एसक्यूएल क्वेरी लिख के आता हूँ तो एसक्यूएल क्वेरी होगी select product name supplier name from product वाली टेबल और फिर अब यहाँ पर आपको क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा inner join लगाना किस वाली टेबल के ऊपर, सप्लायर वाली टेबल के ऊपर यहाँ पर आपको inner join लगाना है। ऑन लिखकर आपको लिखना पड़ेगा product dot supplier ID is equals to supplier dot supplier ID. तो ये वाली टेबल यहाँ पर आपको रिटर्न हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको थोड़ा कम समझ आ रहा होगा, तो लास्ट वीडियो के अंदर जो हमने एक एग्जाम्पल लिया था उसी एग्जाम्पल से यहाँ पर हम फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर मैं करूँगा यूज Mohit Codes डेटाबेस को यहाँ पर यूज करूंगा जो लास्ट वीडियो में हमने क्रिएट करा था। सिंपल आप लास्ट वीडियो वाला लास्ट वाली वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो, जिसके अंदर हमने रिलेशनल डेटाबेस को जस्ट स्टार्ट किया था, किस तरह से रिलेशन डेटाबेस वहाँ पर काम करता है। तो यहाँ पर आप देखिए यूज Mohit Codes यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ। इसके बाद मैं आपको मैं शो टेबल्स अगर करके बताऊँ तो शो टेबल्स के अंदर यहाँ पर आपको सारी की सारी टेबल रिटर्न हो जाएगी। और टेबल्स के अंदर हमारे पास एक कोर्सेज और एक स्टूडेंट्स नाम की टेबल है। तो अभी मैं चलता हूँ यहाँ पर, मैं क्या करता हूँ, एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर MySQL command line को ओपन कर लेता हूँ, तो ज़्यादा हमारे लिए अच्छा रहेगा क्योंकि हमको समझने में बहुत ज़्यादा आसान रहेगा। तो मैं यहाँ पर MySQL command line को ओपन कर लेता हूँ ताकि आपको भी दिखने में थोड़ा ईजी रहेगा। मैं लिखता हूँ यूज़ Mohit Codes और ये डेटा डेटाबेस चेंज हो गया, शो टेबल्स करूँगा तो कोर्सेज और स्टूडेंट्स वाली टेबल सिंपल यहाँ पर हमारे पास आ चुकी है। अब यहाँ पर आप देखिए सिलेक्ट स्टार फ्रॉम कोर्सेज, मैंने अभी लिखा simple select star from courses, तो सिंपल आ गया कोर्स आईडी, कोर्स नेम और सब चीज़ें यहाँ पर इरिलेवेंट है, सारी चीज़ें यहाँ पर आ गई जिसके अंदर कोर्स आईडी है और उस कोर्स आईडी के रिस्पेक्टिव जो भी कोर्स का नाम है वो यहाँ पर हमारे पास आ गया। इसी की तरह सिमिलरली मैं लिखता हूँ सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स का डेटा आ जाएगा जिसके अंदर स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट का नाम, एज और जो उसने कोर्स ले रखा वो यहाँ पर कोर्स आ जाएगा। अब मैं क्या फाइंड आउट करना चाहता हूँ, मैं फाइंड आउट करना चाहता हूँ कि इस स्टूडेंट वाली टेबल के अंदर कोर्स है तो मेरे को कुछ पता नहीं पड़ रहा कि कौन सा कोर्स का नाम है, स्टूडेंट ने कौन सा कोर्स ले रखा है, तो मेरे को ज्वाइन का यूज़ करना पड़ेगा। मेरे को इस कोर्सेस वाली टेबल और स्टूडेंट वाली टेबल के अंदर एक ज्वाइन को परफॉर्म कराना पड़ेगा और उसके बाद जो भी ज्वाइन का आंसर आएगा उसको यहाँ पर मेरे को लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देखिए मैं इस तरह से लिखता हूँ सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट्स, जैसा मैंने आपको बताया था मैं लिखूंगा select star from student, join कर दो कोर्सेज वाली टेबल को ऑन, कहाँ से ज्वाइन करना है, स्टूडेंट्स डॉट स्टूडेंट डॉट कोर्स लिखना पड़ेगा मेरे को, student dot course is equals to courses dot C underscore I D लिख दूंगा। तो यहाँ पर सिंपल हमारा ज्वाइन परफॉर्म हो गया और यहाँ पर आप देखिए कि कोर्सेज कोर्स आईडी किस किस तरह से मैचिंग डेटा हमारे पास आया।
यहाँ पर आप देखिए दोनों टेबल मैच हुई और उसके बाद में मोहित और लता ने दोनों ने ऑपरेटिंग सिस्टम ले रखा है। पार्थ ने क्या ले रखा है, पार्थ ने ले रखा है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, शक्ति ने ले रखा है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, उसके बाद में गौरव ने ले रखा है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम और यतीश ने ले रखा है डिजिटल इमेज। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें काम करती है। इसके साथ में आप स्पेसिफिक कॉलम्स को भी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि अगर मैं चाहता हूँ सिर्फ नेम, एज और यहाँ पर क्या आएगा कोर्स आईडी और कोर्स, तो मेरे को सिर्फ कोर्स का नाम चाहिए, कोर्स अंडरस्कोर नेम, और आप एलाइज भी यूज कर सकते हो। कोर्स का नाम क्या चाहिए, कोर्स, तो सिंपल एलाइज यूज हो जाएगा। और कोर्स नेम की जगह यहाँ पर सिंपल हमारा यहाँ पर अब कोर्स लिखा हुआ जाएगा, तो नेम, एज और कोर्स। तो आप देखिए किस तरह से दो टेबल्स को हमने ज्वाइन करा और हमारे जो मतलब का डेटा था सिर्फ वही मतलब का डेटा हमारे पास यहाँ पर आ चुका है। तो इस तरह के से ये डेटाबेस joins हमारे पास काम कर सकते हैं। हमने यहाँ पर ज्वाइन सिंपल लिखा था, अगर इसी की जगह आप यहाँ पर ज्वाइन की जगह inner join लिखोगे तो भी वो सेम तरीके से ही काम करेगा, लेकिन ये सिर्फ inner join के साथ होता है। दूसरे काफ़ी सारे joins हमारे पास वहाँ पर अवेलेबल होते हैं, उन joins की भी हम लेटर ऑन वीडियोस के अंदर बात करेंगे। तो वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट करके बता दीजिए। किसी भी चीज़ के अंदर दिक्कत आती है तो भी आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारी इस SQL प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो यहाँ पर क्लिक करके आप आपके दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, इधर क्लिक करके, और आप हमारी इस SQL प्लेलिस्ट के साथ जुड़ सकते हैं, जिसके अंदर हम आने वाली वीडियोस के अंदर और भी MongoDB, PostgreSQL जो प्रोडक्शन लेवल में डेटाबेस यूज होते हैं, क्या चीज़ उसके कॉन्स होते हैं, प्रोज होते हैं, सब चीज़ों के बारे में वहाँ पर बात करेंगे। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको SQL tutorial के नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद।